हेलो दोस्तों कैसे हैं आशा है अच्छे होंगे अपने गार्डन में विंटर फ्लार को खुब इंजवाई कर रहे होंगे आप देख रहे हैं माई यूटूब चैनल लखनवी गार्डनर मैं आपको विंटर फ्लार दिखातो रही हूं दोस्तों लेकिन आज का टॉपिक है मेर इटैनियम का ही मेli चैनल पर आपका बहुत-बहुत खार्दिक स्वागत है आप देख आप यूटूब चैनल लखनवी गार्डनर आज का टॉपिक है कि मैंने अपने अडेनियम फरवरी के महीने में अडेनियम प्लांट पर बहुत सारे काम होते हैं जो कि हमको करने होते हैं सबसे पहली तो फरवरी के महीने में हमें अपने प्लांट की प्रूनिंग कर लेनी होगी दो बार मैं प्रूनि हैं सतर पचुंत हैं कि प्रूनिंग और रिपोर्टिंग इतनी आसान नहीं देरे देरे करती हूझ जो ढयती हूं आपके दीज में शेर करती हूं अगर प्रूनिंग कर ली भी आपने प्रूनिघ कर ली है कि दूसतों तो अप हम को पांच शे दिन बीट गए हैं मैंने तो रिपोटिंग पांच शे दिन पहले की थी उसके बाद हम ऐसा क्या अपने प्लांट को दें डैनियम के प्लांट पर जिससे इसमें फुटाओ बहुत जल्दी आने लगे तो उसके लिए मैं जो करके सीखती हूं जो सफलता पाती हूं वही आपके बीच में मैं शेयर करती हूं क्योंकि जो बिगनर्स हैं उनको बहुत जानकारी नहीं होती है कल भी मेरे वीडियो में एक वीवर्स का कमेंट आया नाम तो मुझे नहीं याद है कि मैं एक हफता हो गया क्या हम पानी अपने डैनियम को दे सकते हैं या कोई फटल या में एक स्लो ग्रोइंग प्लांट है इसकी ग्रोथ के लिए और फुटाव के लिए फ्लावरिंग के लिए हमको धैर रखना होता है पेशेंच रखना होता है मतलब आपने पुरोनिंग कर दी रिपोटिंग कर दी अपना काम कर दिया अब प्रकिरती का काम है वो अपना क जानकारी आपको मिलती रहे वीडियो को शुरू से आन्त तक देखिएगा इसकी बिल्कुल ना करिएगा नहीं तो आपको आधिय धूरी जानकारी मिलेगी और कई लोगों ने कहा मैं आपके गार्डेन में डेनियम में बहुत अच्छी फ्लावरिंग होती है तो आपके आयू से इनको पूरूनिंग के चार-पांच दिन पहले पानी नहीं दिया रिपोर्टिंग को हफ्तों हो गए तो अब इनको पानी की अवश्यक्ता है पानी की भी और किसी पावर्फूल फटलाइजर की ज़रूरत है तो आपके बीच में वह मैं जो इस्तेमाल कर रही हूं उसका लाइब दिखाना चाहती हूं क्योंकि आपको भी अच्छी जानकारी हो आपके प्लांट में भी फुटा उजल दी आए और फ्लावरिंग बहुत अच्छी अच्छी हो अगर आपको मेरे गार्डन की फ्लावरिंग देखनी है तो तीन-चार महीने पहले का वीडियो आप ज लिए देना करते हुए आपको फटलाइजर बताऊंगी जिसे आपके प्लांट में फुटाव बहुत जल्दी आएगा और फ्लावरिंग भी मार्च से ही स्टार्ट हो जाएगी सबसे पहले तो दोस्तों देखिए वू डैश लेना इसमें पोटाश फास फूरस दोनों होता है जिसकी मातरा से हमारे प्लांट में फुटाव बहुत जल्दी आएंगे एक दो मुठी लेना है मैं आपको नापके हिसाब से बता रही हूँ दो मुठी ये छूटी सी गिलास है अगर आपके पास बड़े प्लांट है उस हिसाब से बनाईएगा मैं एक लीटर पानी का ब हमें देना जरूरी है और रिपोर्टिंग और प्रूनिंग के बाद आपको सूखा पटलाइजर नहीं देना है देखिए मैंने तयार कर लिया है लेकिन अब आपके बीच में क्वांटिटी बताऊंगी जिससे आप बना सकें दो चीज हो गई वुड़ेश हो गई बोनमील ह हो गई इससे हमारी प्लांट की जड़ों को मजबूती मिलती है मिनेटी पावर बढ़ती है कैल्शियम से मजबूती जड़े हो जाती ही कोडेक्स मजबूत हो जाता है उसके बाद यह क्या करता है उपर ब्रांचेज को पतियों को फ्लावर को खूब अच्छे से प्रोटेक की खली क्योंकि अभी अभी हमारे मौसम में पूरी तरह से गर्मी नहीं आई किसी किसी समय सर्द होती है सुबाय और शांद सर्दी भी होती है तो इसलिए इसमें फुटाव जल्दी नहीं आ पा रहा है थोड़ी गर्मी धूप से मिलती है थोड़ी गर्मी हम नीम की खल से दे सकते हैं तो इसको ऐसे तोड़ लीजेगा और पानी में डाल दीजेगा अब अच्छे से फ्लावरिंग करें अच्छे से ग्रोध करें उसके लिए हम जो यूज करते हैं वो है यह और गैनिक फटलाइजर पोटाश इसका भी यूज मैं करती हूं तीन महीने नहीं करती ह है और फ्लावरिंग भी होती एक महीने बाद मैं अपने इन प्लांटों की फ्लावरिंग आपके बीच में लाइफ शेयर करूंगी तो चौती चीज हो गई पोटाश अब आपको लेना है पाचवी चीज पहुत जारा था एक चम्मच भर के नीम की खली यह होगा फंगा संगा तो उसको यह नश्ट कर देता है तो आपको नीम की खली भी लेनी है और सर्सों की खली भी लेनी है चार चीजें पांट चीजें यह हो गई दोस्तों पोटाश नीम की खली सर्सों की खली बोन मील वूडश अब लाश में आपको लेना है फंजी साइड पाउडर देखिए मैंने निकाल के रखा हुआ है साफ का इस्तेमाल में बरहो महीना अडेनियम पर करती हूँ महीने में एक बार पाने में घोल के इनका घोल घुला हुआ पानी अडेनियम की जड़ों में जरूर देती हूँ तभी मेरे प्लांट इतने अच्छे हैं और कोडे इसकी बहुत सुंदर व्यूटी है आप क्या डालती है तो जो मैं इस्तेमाल करती हूँ उसका फाइदा देखते कुए आप लोगों के पीच में भी शेयर करती हूँ ताकि आपके गार्डेन में भी खूब अच्छी फ्लावरिंग हो अब आपको एक चम्मच एक लीटर पा और सुबाय शाम आके इसको खूब अच्छे से मिलाते रहना है देखिए खूब अच्छी तरह से मिलाते रहिए जिससे ये पाँचों इंग्रीडियंट अच्छी तरह से इक्वेल मातरा में मिल जाए अब चलिए मैं आपको दिखाती हूँ कि इसका इस्तेमाल कैसे करना है अब पानी का कलर देखिए चुकि इसमें वूड आइज भी पड़ा है और बोन मिल भी पड़ा है इसलिए इसका रंग बिर्दम मतमेला हो गया है अब आपको करना क्या है अपने प्लांट के हिसाब से देखिए इसकी भी प्रूनिंग और रिपोटिंग हो चुकी है नीचे प्लांट के हिसाब से बड़ा गमला है तो एक भर के दब्बा दे दीजिए चोटा गमला है तो आधा दीजिए मगर पानी एक हफते हो गए है सारे प्लांटों को आपको देना ही देना है पानी के साथ-साथ ये फटलाइजर भी है जो बहुत जल्दी फुटाओ हमारे प्लांटों में लाएगा और फुटाओ आने लिए के समय फिर मैं आपको पिलकुल लाइब दिखाऊंगी कि देखें इस फटलाइजर का फाइदा कितना ज़ादा हुआ है और फुटाओ आ गए है वैसे जिन प्लांटों की मैंने प्रूनिंग नहीं की है हर प्लांट की प्रूनिंग मैंने की भी नहीं है क्योंकि इसमें नई गुरोथ देखिए और नई नई कल्यों का गुच्छा भी निकल के आ गया है इसलिए ये देखिए पाथ से दिखा रही हूं कल्यां भी आ गई है इसलिए आपको भी एक सुझाव है कि जब कल्यां आपके प्लांट में आने लगें नई गुरोथ आने लगे पतियां निकलने लगें देखे पती भी निकलने लगी है इसलिए मैंने इनकी भी प्रूनिंग नहीं किया है अब इनकी प्रूनिंग मैं सिकंबर के महीने में करूंगी या क्टूबर में करूंगी पौदे बहुत जादा हैं पानी धीरे धीरे डालती रहूंगी नहीं से ही अपने प्लांट में फ्लावरिंग पाना चाहते हैं तो इस तरह से अपने प्लांट की आप देख रेक करिए आगर कोडेस पे पड़ भी गया है फंजी साइट का पानी तो कोई नुकसान नहीं है क्योंकि हमारे प्लांटों को प्रोटेक्शन देगा ये ये रहा प्रून फुटाव आने के लिए इनको प्रोपर धूप में रखना होगा नीचे से आपको फटलाइजर दे दिया है जड़ों में उपर से दूप की कर्मी पाएगा तो ही ये बहुत अच्छे से फुटाव देगा और फुटाव आएगा तो भी साथ में कलियां भी निकल के आएंग दोस्तों कहते हैं कि सूखा देर में फायदा करता है लिकवेट फटलाइजर जल्दी फायदा करता है इसलिए हमने इसको दे दिया है अगर आपको समझ में आए तो आप भी बना लीजिए इतने सामानों को घोल के और दे दीजिए अगली वीडियो में फिर मिलती हूँ इन बहुत धन्यवाद